पताने क्या हो गया ओ शिट ओ माय गॉड लाइट नौब यार इन सिप्पूरी क्वालियर से हम लोग 10 बजे निकल गए थे ताइम होड़ा 1130 हम लोगों ने सवा घंटे में 105 ए 110 किलो मिटर कर लिया है यह रोड से हम लोग गये हैं तो हमें पता है यह रोड बहुत ही अच्छ करेंगे जल्दी से जल्दी होटल पहुंचने का अब लोग पता है कि आज का जर्णी है वह जैन का है तो जैन हम लोग जा रहे हैं वहाँ पर दर्सन करेंगे और कल देखेंगे कल अगर दर्सन सुबह हो जाता है तो जल्दी उजयन से निकल जाएंगे नहीं तो फिर एक दीन और उजयन में रुकना पड़ेगा तो फटापट चाय पीते हैं और निकल देशुबह ब्लॉग नहीं किया था क्योंकि वालियर में इतनी थंड थेगी कि इमत नहीं हो रहा था आपने गलब से निक खाल था कि फिर थोड़ा मुसम यहां पर ठीक है तो जाने और धूम दोर कोड़ा भी बहुत है और जब हाइवे पर आया हूं तो धूब लग रही है तो बहुत अच्छा लग रहा है का डे भी बहुत लंबा होने वाला है नमबा इन दे सेंस कि आज का जो राइड है वह ट दस बजे हम लोग स्टार्ट के रहे तो होफुली बाइशिक्स और सेवन के बीच में है वाइशिक्स और सेवन के बीच में हम लोग उच जैन पहुंच जाएंगे होटल हमारा बुक्ट है अल्रेडी हुआ है लोग झाला है वह टोगा है वहँ है वोग जा बाइशिक्स और सेवन के बीच में है वह. इसक्ट का जो पता है वह. तो रहुंच झाला के लाइशिक्ट रहुआ है वोग भाईशिक्ट टाइम आ गया है फ्विल भड़वाने का क्योंकि रिजर्ब में बाइक लग गया है बस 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 हो गया है अब अब थोड़ी देर रुखते हैं सनयां वहां पर रेस्ट ले रही है तो क्या भगाया है हमने यार गारी फिर इस पार अधनिवाद सर अधने बैंकलोड से अभी गए थे पर की चलो थोड़ा तो फाइलिक भगाया है हमने फेड अभी एक बज रहा है एक घंटे दस मिनट में टोटल एक्सओं तो दस किलोमीटर चलाया है गारी अगर ऐसा रोट रहा ना तो अल्टिमेट माजाएगा वह बाइक है इसलिए इतना रुकना पर रहा है अगर नहीं रुकना रहता तब तो यार छे घंटे में हो जैन खैर अभी फिर से के स्टॉप लेते हैं दस मिनट का कि अच्छाय की एक डरकार लग रही है क्योंकि अब थोड़ा अलसपन आ रहा है और निंद भी आने लगेगा अगर अभी चाह नहीं पिया तो पेट्रॉल पंग से चले हुए एक घंटा हो गया है एक घंटा हुआ है और इस एक घंटे में हमने चला लिया है 90 किलोमेटर पीश में एक पैच आया था 10 या 12 किलोमे अब्द पास है जो रोड़ है वो एक नमबर है और जो प्रॉडिसेंग या वह भी एक नमबर है फाइनली चाय पी लिया लंच का टाइम था लेकिन लंच नहीं किया भूक नहीं लगी हुई है नेक्स स्टॉप पे देखते हैं लंच करने का इतने दिनों से पुने से जब से निकला था चेन लूब और चेन क्लीनिंग नहीं किया था तो अभी जितना हो सका चेन क्लीनिंग और चेन लूब लगा दिया है 166 किलो मिटर और बचा हुआ है मैप में देखा है हमने तो लगता है दो दो स्टॉप लेना ही पड़ेगा 166 के लिए कहीं और अच्छा रेस्टॉएंट मिलता है तो वहाँ पे खाते हैं यहाँ पे मनने क्या वास्रूम भी यहाँ ठीक नहीं था तो यहीं पे खड़े खड़े ही चाइवाई पी लिया और अब निकलने की तयारी कर रहा है तो फार इट्स आसम यह पता नहीं क्या हो गया ओ शिट ओ माइग ओड लेहानक एक्सिडेंट हुआ है भाई यहां पे उपोजी डियरेक्शन में बहुत लोग चलाते हैं तो मुझे लग रहा है कि अधर से जो ट्रक जा रहा था उसके साथ भेड़ गया सण लाइट पूरा सामने से आ रहा है तो थोड़ा सा चलाने में दिक्कत हो रहा है कि अधर को नीचे करके रखना पर रहा है और मुझे लगता है कि अभी सब्सक्रांद को ऑफिरी रहे गया कुकि हमें उधर ही जाना है वेस्ट के तरफ ही जाना है और ये प्राब्लेम अभी मुझे लगता है दो घंटे तक रहने वाला है और अभी लाइट भी बहुत तेज है तो चलाने में थोड़ा सा दू प्राब्लेम होड़ा है तो बेटर है कि कहीं लंच करी लेते हैं तक में थोड़ा सनलाइट भी मद्धम हो जाएगा यह अपना लंच कर लिया फूरा देशी धावे में जैन धावा एंड जैन फोटल मतलब मुझे उमीद नहीं था कि इस तरह के धावे में इस तरह का खाना मिलेगा जनरली यह होता ही है नौर्ट में आप किसी छोटे मोटे धावे पर जाओ ना तो मत खाना आपको मिलता है वहां पर किलो मीटर के बाद यह हमें हाइवे छोड़ना है और फिर साइद इस्ट दाल मकनी दाल मकनी और चावल और मसला पापर